इस्राइल और हमास के भी जारी जंग में हिजबुल्ला की घूनका इस्राइल के मनसुबे में बड़ी बाधा है जबकि एक तरफ लगातार इस्राइल हमास जंग के बीच सीज़ फायर के प्रयास किये जा रहे है लेकिन ऐसा लगता है कि इस्राइल और हमास खुद भी सीज़ फायर नहीं चाहते है कभी हिजबुल्ला कहता है कि वो इस्राइल के साथ युद नहीं चाहता है तो दूसरे तरफ वो ये भी कहता है कि अगर युध होता है तो वो इसके लिए भी तैयार है हिजबुला अपने नेता की हत्या काप बदला लेने की बात भी करता रहता है इन दोनों के बीच युद इतना गहराता जा रहा है कि कई बार तो लगता है कि हमास से शुरू हुआ जंग अब सीधे इसराइल और हिजबुला के बीच लड़ा जा रहा है इरानी नेता से लेकर हिजबुला नेता तक की मौत में जहां ये दोनों इसराइल पर सवाल खड़े कर रहे हैं उसका बदला लेने की बात कर रहे हैं मुए इसराइल भी अमेरिकी मदद के जरीए ताबर तोड हमले कर रहा है एक तरफ जहां सीजफायर के चर्चा तेज है उस बीच हिजबुला की एक प्रतिक्रिया इस प्रयास पर पानी फेरती हुई दिख रही है दरसल हिजबुला ने एक बार फिर अपने वरिस्ट कमांडर के हत्या को लेकर इसराइल के खिलाफ जवाबी कारवाई करने के अपने प्रण पर जोड दिया है हिजबुला के उप महासचीव शेख नईम कासिम ने लिबनान के एक टेलिविजन को दिये इंटर्वी में कहा कि जवाबी कारवाई एक निरड़ा है और ये निरड़ा है इश्वर के इच्छा से होगा अमेर की दूट अमोस होस्टीम ने इजबुला के पीच तनाव को कम करने के उदेश से हाल में लिबनान की यातरा की थी कासिम ने उस यात्रा को भी दुश्चक्र बताया होस्ट्रीन ने बीते बुद्वार को कहा कि उनका मानना है कि इसराइल और हिजबुला के बीच पूर युद्ध को टाला जा सकता है उन्होंने कहा कि गाजा के लिए युद्विराम समझोता एक व्यापक युद्ध की आशंका को रोकने में मदद करेगा उन्होंने कहा कि उनका मानना है कि युद्ध का कूटनितिक हल संबव है होस्ट्रीन ने कहा कि लिबनान और इस्राइल के बीच पूरी तरह से युद्ध कोई नहीं चाहता इधर नईम कासिम ने हिजबुल्ला द्वारा गाजा के लोगों के समर्थन में किये गया वियानों का जिक्र किया उन्होंने वर्तमाल लड़ाई को कठिन बताते हुए इसे विकल्पों की लड़ाई कहा विकल्प से उनका मतब 2006 में इसराइल के खिलाफ लिबनान की जीत से है वो इस जीत को एक ऐसा विकल्प मानते हैं जो भविष्ट के लिए नियू बन गया उन्होंने कहा कि इस युद्ध में हमारे पास सपष्ट विकल्प है हमारे पास मुक्ती, सोतंतरता, गौरा और सम्मान का विकल्प है ये कबजे और आकरमक्ता के विकल्प से कहीं अधिक कठिन है आपको बता दे कि इसराइल और हिजबुला के बीच आक्टूबर की शुरुआत से ही गोली बारी हो रही है इधर गाजा के समर्थकों ने तब तक जवाबी हमले जारी रखने की कसम खाई है जब तक इसराइली सरकार गाजा पर अपना हमला जारी रखेगी अवाबट महाश पहाजाबी इसराइली वाजाते दो stitch है